Hello everyone, this is Pooja Singh and welcome back to our channel stock 247। So जो भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते टाइम बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। सो, आज MARKET में गिरावट देखने को मिला है, बैंक निफ्टी हो चाहे निफ्टी हो, कल भी MARKET में जो है गिरावट ज़्यादा देखने को मिली थी। हालांकि कल से आज थोड़ा प्रेशर कम रहा है। सो, चलिए सबसे पहले थोड़ा सा जो है हम डिस्कस कर लेते हैं कि MARKET में इस गिरावट का कंसर्न क्या है। उसके बाद जो है इस वीडियो में मैं छह स्टॉक जो है डिस्कस करने वाली हूँ जो इस करेक्शन में ऐड करने के लिए काफी बेटर होंगे। And red is an opportunity हमेशा ही हमारे लिए होती है, बिकॉज हमारे इंडियन इकोनॉमी जो है ग्रोइंग है, अपने इंडिया का ग्रोथ एक्सपेक्ट करते हुए हम बिल्कुल ही red is an opportunity देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल शॉर्ट टर्म का इम्पैक्ट देखिए, आप भी जानते हैं कि MARKET में उतार चढ़ाव हमेशा ही चलता रहता है। सो, यहाँ पर फिलहाल क्या है, देखिए इसराइल वार का सब बोल रहे हैं, वार की वजह से, वार की वजह से एक्चुअली में वार का इम्पैक्ट नहीं है। प्रॉब्लम क्या हो रही है, इस वार की वजह से थोड़े जियो पॉलिटिकल कंसर्न्स बढ़ रहे हैं। एक जो है मिडिल ईस्ट कंट्री जो है पूरी तरीके से इन्वॉल्व होती हुई इसमें नजर आ रही है। तो इस तरीके से इसमें बहुत सारी ओपेक कंट्रीज भी शामिल है। ज्यादातर देखिए जो भी मिडिल ईस्ट वाली कंपनीज है इस इसराइल हमास वार की वजह से वो इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रही है। एक जियो पॉलिटिकल कंसर्न इससे बढ़ रहा है। अगर वो सारे मिडिल ईस्ट वाली कंट्री इस तरीके से अगर इन्वॉल्व हो जाती हैं, जिसका डर अभी एक तरीके से देखा जा रहा है कि आगे ऐसा हो सकता है, तो अगर ऐसा होता है तो प्रॉब्लम ज्यादा बढ़ सकती है। एंड इस वजह से जो है क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है काफी तेज देखने को मिल रहे हैं, नाइनटीन नाइनटी टू बैरल से ऊपर ही देखने को मिल रहा है। एंड क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ने का भी रीजन आप जानते हो, ये सारे जो है क्रूड ऑयल के एक्सपोर्ट करने में मिडिल ईस्ट कंट्री, इनके पास वो एकाधिकार है, मोनोपोली कह सकते हैं, तो इसका इम्पैक्ट बिल्कुल ही क्रूड ऑयल पर पड़ेगा। एंड क्रूड ऑयल का इम्पैक्ट जब भी पड़ता है तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि उसका इम्पैक्ट जो है इंडियन MARKET पर ना पड़े, क्योंकि क्रूड ऑयल का जो है इम्पैक्ट हर बिजनेस पर, हर सेक्टर पर पड़ता है। एंड क्रूड ऑयल के प्राइसेस जब भी इंक्रीज होते हैं तब इंडियन MARKET में गिरावट देखने को मिलती है। एंड ये क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है इनमें जंप देखने को मिल रहा है, इस वजह से इम्पैक्ट होगा ही। इसका इम्पैक्ट ज्यादातर फार्मास्यूटिकल बिजनेस, केमिकल सेक्टर पर, पेंट सेक्टर पर, बहुत सारी चीजों पर पड़ता हुआ देखने को मिल जाता है। एंड इस वजह से जो है थोड़ा प्रेशर बना हुआ है। क्रूड ऑयल का इंपोर्ट यहाँ पर ज्यादा होता है, इंडिया में 85% से ज्यादा, 87% तक का हाईएस्ट भी देखने को मिल गया है। तो ये देखा जाए तो क्रूड ऑयल की डिपेंडेंसी थोड़ी इंडिया की ज्यादा है, तो इस वजह से ये इम्पैक्ट एंड ये कंसर्न यहाँ पर जो है पूरी तरीके से नेगेटिव होता हुआ दिख रहा है। तो ये आने वाले में यही कंसर्न है कि लंबा अगर चलता है तो उसका थोड़ा सा प्रेशर है। अब रही बात बैंक निफ्टी की बात करें या फिर MARKET में जो गिरावट है उसकी बात करें, तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि फिलहाल जो है जितने भी ये बैंकिंग सेक्टर हैं उस पर थोड़ा सा प्रेशर बना हुआ है, खास करके पीएसयू सेक्टर में जितने भी पीएसयू स्टॉक है बैंकिंग सेक्टर उन पर थोड़ा सा प्रेशर बनता दिख रहा है। तो इस वजह से उनका इम्पैक्ट ऑब्वियस अगर ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर यहाँ पर डाउन होता हुआ देखने को मिल रहा है तो सिंपल सी बात है कि निफ्टी बैंक पर भी इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा, इस पर भी इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। क्रूड ऑयल की वजह से जिस जिस सेक्टर पर इंपैक्ट पड़ेगा उसके इंडेक्स फॉल होंगे, तो उस वजह से ओवरऑल निफ्टी बैंक निफ्टी पूरे MARKET में भी एक कंसर्न बन जाता है। तो यही थोड़ा सा प्रेशर है, लेकिन मैं यहाँ जितने भी लोग देख रहे हैं उनसे कहना चाहती हूँ कि यहाँ पैनिक करने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। जो स्टॉक सस्ते प्राइस पर मिले उनको फोकस करना बेहतर हो सकता है। यहाँ पर पैनिक सिचुएशन ना क्रिएट करके शॉर्ट टर्म के लिए हमेशा देखिए उतार चढ़ाव आता है, लेकिन जो भी लॉन्ग टर्म या मीडियम टर्म के लिए फोकस करते हैं, गिरावट हमेशा मौका देता है हमारा जो है हमारा इंडियन MARKET बाय करने के लिए। एंड लगातार इतने दिन से आप भी देख रहे हो, हर बार आपको बताया जाता है एंड हमेशा जो है चांस मिलता है एंट्री लेकर कम टाइम में अच्छा प्रॉफिट कमाने के लिए जब भी गिरावट होती है। तो अगर MARKET में गिरावट एक से दो दिन तीन दिन अगर रहता भी है, चलिए मान लीजिए ये वीक थोड़ा रहा नेगेटिव, तो मे भी हो सकता है नेक्स्ट वीक से हमें जो है रिवर्सल देखने को मिल जाए, तो इसका बेनिफिट लिया जा सकता है कुछ stocks को फोकस करके। यहाँ पर एक स्टॉक मैं अभी फिलहाल जो है इसको फोकस नहीं करा रही हूँ, जस्ट बता रही हूँ कि एक स्टॉक है Jai corp लिमिटेड, जो हाल में ही मेंबर्स को बताया था एंड आप लोगों को ये बताया था यूट्यूब पर कि Jai corp मैंने बताया है 220 के आसपास इस स्टॉक को फोकस कराया था। ये स्टॉक ने कमाल का परफॉर्मेंस दिया है, इसी महीने में ये स्टॉक फोकस कराया है एंड ये स्टॉक आज थ्री सिक्सटी रुपीज पर ट्रेड कर रहा है एंड सेवेंटी परसेंट प्लस का रिटर्न दे चुका है सिर्फ एक महीने के अंदर ये स्टॉक फोकस कराने पर। सो जो मेंबर्स है उनके कमेंट्स देखकर आज काफी अच्छा लगा है, उन्हें काफी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। इसके साथ ही mmtc से एग्जिट करने के लिए भी ऑलरेडी बता दिया था, क्योंकि उसमें चीजें थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक हो रही है mmtc में, क्योंकि जो तीन कंपनीज है mmtc, SEC, PEC, इसको जो है डिलिस्ट करने का जो है कंपनी को बंद करने का जो है प्लान है, इसका भी अनाउंसमेंट चल रहा है, तो उस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम बढ़ गई है वहां पर। एंड इसके साथ ही nbcc आप लोगों को कल बताया था, कल ही आप लोगों को जो है दोबारा फोकस कराया है। इसके पहले आपको बताया था कि मैंने ऑलरेडी वीडियो इसके पहले दे चुकी हूँ। कल अगेन इस स्टॉक को फोकस कराया एंड आज दस परसेंट का जंप इस स्टॉक में देखने को मिल गया है। सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव जो फर्स्ट टारगेट दिया था वो ऑलरेडी हिट कर चुकी है ये। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिए ताकि आपके लिए हमेशा ही यूजफुल एंड हेल्पफुल कंटेंट ही लेकर आऊँ, बेस्ट स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस आपको प्रोवाइड करा सकूँ। एंड चलिए अपने उस सिक्स स्टॉक के बारे में जानते हैं जो इस टाइम बेटर हो सकते हैं। सो, यहाँ पर फर्स्ट स्टॉक है tata motors, जो काफी अच्छा ब्रेकआउट दे चुकी है। लगातार डाउन से इस स्टॉक को फोकस करा रही हूँ मैं। छह सौ रुपए का मेजर सपोर्ट है एंड इसी छह सौ रुपए के मेजर सपोर्ट के साथ इस स्टॉक को फोकस करना है। अभी देखिए सिक्स सेवेंटी रुपीज के जस्ट आसपास ट्रेड कर रही है। सिक्स फोर्टी का बहुत ही अच्छा यहाँ से ब्रेकआउट दे चुकी है। देखिए पहले इसका ब्रेकआउट छह सौ रुपए का हुआ था, उसके बाद रिटेस्ट देखने को मिला रेड कैंडल एंड अगेन वहां से रिवर्सल देखने को मिल रहा है एंड सेवन फिफ्टी टू eight hundred का टारगेट अभी से एक्सपेक्टेड है। कई सारे ब्रोकरेज फर्म हाउसेज भी इसके लिए काफी बुलिश हैं, तो मुझे लगता है कि tata motors में थोड़ी थोड़ी एडिंग बेटर हो सकती है। अगर प्राइसेस डाउन भी आते हैं तो ये हमारे लिए मौका हो सकता है। एंड इस साल के एंड तक tata motors से बेटर एक्सपेक्टेशंस है। इसके साथ ही Tata motor DVR and Tata Motors दोनों में जो है बड़ा investment जो है डोमेस्टिक इन्वेस्टर की तरफ से भी देखने को मिल सकता है आगे। तो इस वजह से मुझे लगता है कि tata motors फर्स्ट कंपनी है जो हमारे लिए रेड इज एन अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है।
एंड अगर नहीं गिरता है तो एंड अगर RED is an opportunity नहीं होती है तो वैसे भी हम प्रॉफिट में रह सकते हैं। So tata motors first company है। अब चलिए दूसरी कंपनी की बात करते हैं। जो दूसरा स्टॉक मैं फोकस कराना चाहती हूँ वो है यूटीआई एएमसी। बहुत ही अच्छी कंपनी है, एनएसआईपी के लिए बेस्ट है, गिरावट मैट करने के लिए भी स्टॉक काफी अमेजिंग है। सबसे पहले आपको बता दूं कि इस स्टॉक में जो है काफी अच्छा यहाँ से ट्रेंड लाइन देखने को मिला था। इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट जो है 740 से इस स्टॉक ने दिया था एंड इसे जो है आठ सौ रुपए का टारगेट जो है 850 का एक्सपेक्टेड भी था, वो इसने हिट भी किया एंड उसके बाद इस स्टॉक ने रिटेस्ट किया ब्रेकआउट का एंड अगेन रिवर्स करने की कोशिश कर रही है। सो अभी भी इस स्टॉक के लिए 840 टू 850 का जो है रेजिस्टेंस है उसको ब्रेक करेगी तो इस स्टॉक के लिए सीधा टारगेट जो है हमारा 1000 का रहेगा एंड मेजर जो है 1200 का यहाँ से एक्सपेक्टेशंस है। ये था फर्स्ट। दूसरी चीज यहाँ पर मैं दिखाना चाहती हूँ कि इस स्टॉक को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आपको बहुत ही सुंदर यहाँ पर डब्लू नजर आएगा। हालांकि आपको बता दूं जो 850 840 का मैं आपको रेजिस्टेंस बता रही हूँ यूटीआईएमसी के लिए, ये डब्लू का सेंटर पार्ट जैसे कि आपको nbcc का बताया कि सेंटर पार्ट ब्रेकआउट हुआ है और भी कई सारे एग्जांपल दिए हैं, तो ठीक वैसे ही 850 पर ये इसका सेंटर पार्ट आता है एंड इसी लेवल को 850 840 को ब्रेकआउट करती है तो सीधा यहाँ से इस डब्लू का जो है ब्रेकआउट होगा एंड ये पूरा अपना डब्लू कंप्लीट करने की कोशिश करेगी। एंड ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स ऑलरेडी आपको दे चुकी हूँ, तो इसीलिए 850 840 का फर्स्ट रेजिस्टेंस होगा एंड जिस तरीके से इसको ब्रेक करेगी सीधा 1000 से 1200 का टारगेट इससे एक्सपेक्टेड है। सो यूटीआईएमसी हमारे लिए बिल्कुल ही फोकस में रडार पर होना चाहिए। थर्ड स्टॉक देखते हैं। तीसरा स्टॉक यहाँ पर मैं फोकस कराना चाहती हूँ वो है एचडीएफसी बैंक। हालांकि आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि अभी बैंकिंग सेक्टर पर प्रेशर है, then HDFC bank क्यों? तो यही तो बात है कि प्रेशर है, इस वजह से ये स्टॉक आपको सस्ते प्राइस पर मिल सकती है आगे भी। एंड अगर प्राइसेस गिरते हैं चाहे किसी भी रीजन से, सो एचडीएफसी बैंक जैसी कंपनीज को सस्ते प्राइस पर लेने का मौका मुझे नहीं लगता छोड़ना चाहिए। अब कल को रिलायंस आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपए पर या फिर दो हजार रुपए पर बाई चांस किसी भी वजह से, तो क्या उसको छोड़ा जाएगा? ठीक वैसे ही अगर एचडीएफसी बैंक किसी भी रीजन से डाउन आ रहा है तो मुझे लगता है कि वो मौका होगा हमारे लिए। So HDFC bank banking sector से फर्स्ट स्टॉक है जिसको हम फोकस करेंगे। एंड यहाँ पर बहुत ही अच्छा इसका सपोर्ट है 1490 का। आपको बताना चाहती हूँ कि देख सकते हैं कि काफी अच्छा इस रेंज में ही जो है ये ट्रेड कर रही थी, इस तरीके से अपना मूव बना रही थी। इसको जो है यहाँ से रिवर्स करना था पंद्रह सौ साठ रुपए से, एंड रिवर्स करके इसका अगला टारगेट 1700 प्लस का होता, लेकिन यहाँ पर जो है ये देख सकते हैं इस ट्रेंड लाइन को जो है इसने तोड़ दिया है। सो अगर चौदह सौ नब्बे रुपए पर सस्टेन नहीं करती है तो इस स्टॉक में कहीं ना कहीं जो है गिरावट ज्यादा देखने को मिल सकती है एंड 1360 तक 1370 तक इस स्टॉक में गिरावट आ सकती है। तो इसी वजह से थोड़ी थोड़ी एडिंग करते रहना ही फायदा है। एंड ध्यान रहे, हालांकि यहाँ पर जो है काफी अच्छा एम पैटर्न भी आपको देखने को मिल जाएगा चार्ट के बेसिस पर, लेकिन मुझे लगता है कि इसको ब्रेक नहीं करेगी, यहाँ से रिवर्स कर सकती है, क्योंकि ऑब्वियस एचडीएफसी बैंक जैसी कंपनी सस्ते प्राइस पर मिलेगी तो सभी फोकस करना चाहेंगे। सो एचडीएफसी बैंक में यहाँ पर एडिंग बेटर होगी and red is an opportunity HDFC bank में हमारे लिए हो सकती है। एंड इस बार जो है सीधा टारगेट हम 1700 प्लस का ही एक्सपेक्ट करेंगे। सो थर्ड जो है एचडीएफसी बैंक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट स्टॉक है यहाँ पर irctc, जो इस टाइम सेवन हंड्रेड रुपीज के आसपास ट्रेड कर रही है। irctc की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर भी ट्रेंड लाइन का काफी अच्छा ब्रेकआउट इसने दिया था सिक्स एटी रुपीज पर, जो ऑलरेडी आपको कई बार बताया था कि सिक्स एटी फाइव के ब्रेकआउट पर ये स्टॉक काफी बेटर होगा।
एंड 740 से 750 का आपको टारगेट भी दिया था। हालाँकि 770 से इस स्टॉक ने रीटेस्ट भी किया एंड ये रीटेस्ट जो है उसी प्राइस पर अपने 680 से 700 के रेंज में फेस बिल्कुल ही करेगी अपना टाइम लेकर। रीटेस्ट कंप्लीट करते ही ये स्टॉक निकल सकता है एंड फ़र्स्ट टारगेट हमारा रहेगा 740 टू 750 एंड इसको जिस दिन ब्रेक करेगी हमारा सीधा टारगेट यहाँ पर 900 का irctc रहेगा। सो गिरावट में irctc जैसे स्टॉक को फोकस करना हमेशा ही फ़ायदेमंद रहा है एंड आगे भी रहेगा एंड इस बार भी रह सकता है। So red is an opportunity की तरह देखना है तो irctc भी हमारे रडार पर बेटर रहेगा। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक यहाँ पर मैं फोकस कराना चाहती हूँ, वो है चंबल फर्टिलाइज़र, जो ऑलरेडी डाउन पर आपको फोकस कराया है टू सेवेंटी रुपीज के आई थिंक आसपास। मैं जब भी राइट टाइम होता है तभी स्टॉक को फोकस कराती हूँ एंड देख सकते हैं क्योंकि काफी अच्छा सपोर्ट बना चुकी थी ये एंड अभी उस सपोर्ट को जो है यहाँ पर रिवर्स कर रही है वहाँ से एंड बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट देने की कोशिश पूरी तरीके से कर रही है ये। एंड 310 के ऊपर आपको बता दूँ कि स्टॉक बहुत अमेजिंग हो जाएगा एंड सीधा हमारा टारगेट तीन सौ सत्तर रुपए का इसके लिए रहेगा। मेजर टारगेट यहाँ से 460 का एक्सपेक्टेड है अगर इस पूरे अपने जो है गैप को फील करती है तो। तो इस वजह से चंबल फर्टिलाइजर यहाँ पर मुझे काफी अमेजिंग लगा है। बहुत ही अच्छा सपोर्ट है इसका, टू सेवेंटी का ही बहुत ही अच्छा सपोर्ट इसने बनाया है, बहुत ही मल्टीपल टाइम का सपोर्ट है एंड वहाँ से रिवर्स करने की पूरी कोशिश की है इसने, ब्रेक करने की कोशिश कर रही है। तो ये स्टॉक भी काफी अमेजिंग रह सकता है चंबल फर्टिलाइजर। अब चलिए देख लेते हैं अपना लास्ट स्टॉक जो कि बैंकिंग सेक्टर से ही है। नेक्स्ट स्टॉक यहाँ पर बैंकिंग सेक्टर से ही आईसीआईसीआई बैंक है एंड बैंकिंग सेक्टर पर ही प्रेशर है तो क्यों ना हम बैंकिंग स्टॉक को ही फोकस करें, क्योंकि बेनिफिट हमेशा वही मिलता है जहाँ पर करेक्शन ज्यादा हो। RED is an opportunity तभी तो मिलेगी। सो आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पर मुझे काफी बेटर लग रहा है। इस स्टॉक का जो मेजर सपोर्ट है यहाँ पर बताना चाहती हूँ मैं, आठ सौ बीस रुपए का है। एंड उसके बाद ये स्टॉक देखिए बहुत ही अच्छा जो है फॉर्मेट बनाकर ऊपर जाने की इस तरीके से कोशिश कर रही थी। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा एक करेक्शन, ठीक है, फिर ऊपर अपना जो है सिस्टमेटिक तरीके से ट्रेंड लाइन अपवर्ड बना रही है एंड बहुत ही अच्छा यहाँ पर सपोर्ट बनाकर जो है नाइन ट्वेंटी रुपीज से रिवर्स करने की पूरी कैपेबिलिटीज है, ठीक है। इस स्टॉक में ध्यान से देख लीजिए एंड यहाँ से रिवर्स कर सकती है एंड इस बार रिवर्स करेगी तो ग्यारह सौ प्लस टारगेट एक्सपेक्टेड है, इसे ग्यारह सौ पचास का टारगेट आईसीआईसीआई से एक्सपेक्टेड है। लेकिन अगर नौ सौ बीस रुपए का लेवल तोड़ती है तो स्टॉक थोड़ा वीक है होगा एंड सीधे जो है 820 का सपोर्ट है, यानी कि बीच में आप कहीं सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा, सीधे 840 से 820 तक का ये गिरावट हो सकता है। तो इस वजह से अगर गिरावट आती है तो RED is an opportunity हमारे लिए होगी एंड फर्स्ट ट्रेडिंग 920 के आसपास यहाँ पर देखा जा सकता है, क्योंकि 920 से जो है यहाँ पर रिवर्स करने की कैपेबिलिटीज पूरी तरीके से इसमें नजर आ रही है। ट्रेंड को फॉलो करेगी तो नौ सौ बीस रुपए से यहाँ से रिवर्स कर सकती है आईसीआईसीआई बैंक, लेकिन 920 के लेवल को तोड़ देती है तो सीधे 820 से 840 तक का जो है करेक्शन मिलेगा। एंड अगर करेक्ट होता है तो हमारे लिए ऑब्वियस RED is an opportunity हो सकती है। आईसीआईसीआई बैंक में प्रेशर है तो फायदा उठाइए। अगर इन सब स्टॉक में अगर कभी भी प्रेशर होता है, ऑब्वियस कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, तो हमारे लिए हमेशा ही वो फायदा होता है, अपॉर्चुनिटी होती है एंड मुझे नहीं लगता कि मिस करना चाहिए। सो ये छह स्टॉक हैं जो इस टाइम मुझे लगता है काफी बेटर है। वैसे आपकी क्या राय है इन stocks को लेकर कमेंट करके बताइए। Market crash में किस स्टॉक को आप फोकस करना चाहेंगे जरूर ही शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, bye bye.